नमस्कार, आप सभी का Love Infinite चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। एस्ट्रो सीरीज में आज ये बताने जा रही हूँ कि क्या एक मांगलिक पर्सन की नॉन मांगलिक लड़की से या लड़के से शादी हो सकती है। मतलब कहते हैं ना कि एक मांगलिक हो तो दूसरा भी मांगलिक ही होना चाहिए, वरना शादी टिकती नहीं है, मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं रहता है। बात बिल्कुल सही है, लेकिन लड़का और लड़की अगर मांगलिक हैं दोनों ही, तो राहु, केतु और शनि की स्थिति पर निर्भर करता है कि शादी गैर मांगलिक से होगी या नहीं। ठीक है, लड़का अगर मांगलिक है तो उसकी शादी उस गैर मांगलिक लड़की से हो सकती है, जो कि मतलब नॉन मांगलिक हो, जिसके राहु, केतु और शनि दूसरे, चौथे, सातवें, आठवें और बारहवें भाव में बैठे हों। लेकिन अगर राहु, केतु और शनि इन भावों में नहीं है तो उस लड़के की शादी मांगलिक से नहीं हो सकती। ठीक है, यूँ तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं या जातक होते हैं, जातक बोला जाता है ज्योतिष भाषा में, यूँ तो ऐसे जातक का उपाय तो कुछ भी नहीं होता है, लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि 28 के बाद, मतलब 28 इयर्स आपकी एज हो गई है तो उसके बाद मंगल का प्रभाव खत्म हो जाता है। नहीं जी, ऐसा नहीं होता है। खत्म प्रभाव बिल्कुल भी नहीं होता है। किसी भी प्लेनेट का प्रभाव खत्म नहीं होता है। जैसे कहते हैं काल सर्प दोष अप टू 47 इयर्स रहता है, तो क्या ऐसा होता है कि सैंतालीसवें साल के बाद जब आपका अड़तालीसवां जन्मदिन आए सब कुछ बल्ले बल्ले हो जाए? नहीं होता है। ता उम्र रहता है, ता उम्र रहता है, ये बड़ी बड़ी किताबों में लिखा हुआ है। आज भी जब किसी लड़के या लड़की के मैरिज के लिए Kundli Milaan किया जाता है या कुंडली विश्लेषण किया जाता है ना, मैच किया जाता है, तो सबसे पहले यही देखा जाता है कि मांगलिक है या नहीं। तो ज्योतिष के अनुसार यदि कोई व्यक्ति मांगलिक है तो उसकी शादी किसी मांगलिक से ही होनी चाहिए, क्योंकि इसके पीछे बहुत सारी वजह है, धारणाएँ हैं। ज्योतिष के अनुसार मांगलिक लोगों पर मंगल ग्रह का विशेष प्रभाव होता है। यदि मांगलिक शुभ हो तो वह मांगलिक लोगों को मालामाल बता दे, बना देता है, ठीक है ना। और मांगलिक व्यक्ति अपने जीवन साथी से प्रेम प्रसंग के संबंध में कुछ विशेष ही इच्छाएँ रखते हैं, कुछ अलग ही तरह की उनकी डिमांड्स होती हैं, जिनको कोई मांगलिक जीवन साथी ही पूरा कर सकता है। इसीलिए मांगलिक व्यक्ति की मांगलिक व्यक्ति से ही शादी कराई जाती है, ठीक है ना। इस मांगलिक बोलते हैं या फिर मंगली भी बोलते हैं। तो मंगली लड़के की शादी मंगली लड़की से ही की जाती है। कुछ अलग ही उनके थॉट पैटर्न होते हैं ना, अलग ही विचार होते हैं, लव मेकिंग के लिए भी अलग ही होते हैं, तो इसलिए इस तरह से बनाया जाता है। नहीं तो फिर दिक्कत आ जाती है नॉन मांगलिक और मांगलिक का विवाह कर दिया जाए तो। तो कौन होते हैं मांगलिक, ये देख लेते हैं। आप भी अपनी कुंडली खोलकर बैठ गए होंगे, मालूम होगा आपको, ठीक है। तो देख लेते हैं, अगर आपकी कुंडली में, मैं बताने जा रही हूँ, आप मैच करते जाइए अगर आपको मालूम है, और अगर नहीं मालूम है तो Love Infinite में आपका बहुत बहुत स्वागत है। 8307788247 पर आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिए, क्योंकि ये मेरा WhatsApp number है। उसमें आप लिख सकते हैं कि मुझे एस्ट्रो रीडिंग लेनी है, Kundli Milaan करनी है, या फिर Twin Flame Confirmation करना है, या डिटेल Kundli Analysis करानी है, क्योंकि मेरा जॉब नहीं चल रहा, मेरा फाइनेंस नहीं हो रहा, मेरा आ, कुछ स्टकनेस है लाइफ में, या शादी नहीं हो रही, या होती है तो टूट जाती है, बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी तकलीफें हैं। तो सोल्यूशन हंड्रेड परसेंट मिलेगा आपको, ज़रूर आइएगा। और अगर आपको कुंडली देखनी आती है तो आगे बात करते हैं। देखिए, कुंडली में कई प्रकार के दोष पाए जाते हैं, Karmic दोष, विष दोष, काल सर्प दोष और भी तरह के कई दोष। तो इन्हीं दोषों में से एक है मांगलिक दोष। ये दोष जिस भी व्यक्ति की कुंडली में होता है ना, वो मांगलिक कहलाता है, उसको कहते हैं मांगलिक। बहुत से लोग कहते हैं, मैं जिनको बताती हूँ, जो छोटे बच्चे आते हैं, जैसे मतलब बच्चे इन the sense अठारह बीस साल के जो करवाते हैं Kundli Analysis, तो कहते हैं मांगलिक क्या होता है, नॉन मांगलिक क्या होता है। फिर वो अपने हिसाब से परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बोलते हैं। मैं कहती हूँ नहीं, ऐसा नहीं है। अगर कुंडली देखनी आती है तो आप इस तरह से मैं बता देती हूँ। मांगलिक व्यक्ति वो होता है जब किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के पहले, चौथे, सातवें, नौवें और बारहवें भाव, बारहवें स्थान में या भाव में, एक ही बात है, ठीक है, बारहवें स्थान में या भाव में मंगल स्थित हो तो वो व्यक्ति मांगलिक होता है, ठीक है। तो वो व्यक्ति हो गया मांगलिक। तो फिर मांगलिक लोग होते कैसे हैं? ऐसा नहीं है कि लोग डर जाते हैं, ओ ये तो मांगलिक ऐसे नहीं करनी है, अरे क्या करना, कोई वो कोई रोग थोड़ी लगा हुआ है उसे। <laughs> तो असल में मांगलिक लोग होते कैसे हैं? मांगलिक होने का विशेष गुण ये होता है कि मांगलिक कुंडली वाला व्यक्ति अपनी जिम्मेदारी को पूर्ण निष्ठा से निभाता है। बिल्कुल, मतलब जान जाए पर वचन ना जाए, ये वाली बात होती है मांगलिक लोगों में, ठीक है। और अगर ट्विन फ्लेम है तो वो भी होती है। चलिए ट्विन फ्लेम की बात नहीं करते हैं अभी, अभी हम करते हैं मांगलिक की। तो वो बहुत ही रिस्पॉन्सिबल व्यक्ति होता है। कठिन से कठिन काम मिल जाए ना उनको, तो कठिन से कठिन कार्य वो टाइम से पहले ही कर लेते हैं, टाइम से पहले। कोई कहेगा ना नहीं नहीं नहीं, ये इसका डेडलाइन से इतनी जल्दी कोई नहीं कर सकता, ये डेडलाइन दे दो किसी मांगलिक व्यक्ति को दे दो ना कोई डेडलाइन, ये इतना मुश्किल काम है, करके दिखा दे, तो वो करके दिखा देंगे। और टाइम से पहले, टाइम पर नहीं, पहले। उनके अंदर नेतृत्व की क्षमता होती है, लीडरशिप उनके अंदर जन्मजात होती है, लीडर होते हैं वो। आप देखेंगे कोई छोटा बच्चा ना, पांच सात बच्चे खेल रहे हैं, तो उनमें से एक मान लीजिए दुबला पतला छोटा सा ही हाइट में भी होगा ना, क्यूट सा, तो लेकिन वो बड़े बड़े लंबे चौड़े लड़कों को या दोस्तों को कहेगा ए इधर आ इधर आ, पूरी तरह से वो लीडरशिप का काम रोल निभाता है। वो कहता है नहीं गेम ऐसे खेलना है, गेम्स के ये रूल है, तुम इधर जाओगे तुम उधर जाओगे, मैं ये बताता हूँ, मैं कैप्टन हूँ और मैं स्टार्ट करूंगा गेम। वो क्यों कहता है? उसके अंदर बचपन से ही उसके अंदर ये गुण होता है और अधिकतर ये मांगलिक लोगों में होता है। और ये लोग ज्यादातर किसी से घुलते मिलते नहीं है, बहुत जल्दी नहीं मिलते हैं, लेकिन जब मिलते हैं तो पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल होते हैं, अपने संबंध बड़े अच्छे तरीके से बनाते हैं, बहुत अच्छे महत्वाकांक्षी होते हैं, लेकिन क्रोध भी बहुत पाया जाता है। ये तो आपको पता ही होगा, मांगलिक है तो भाई बहुत लड़ाई झगड़ा गुस्सा जब तब गुस्सा करने वाला, ऑर्डर जमाने वाला, ये होता है, लेकिन वो गलत नहीं होते हैं। उनको ये पता होता है कि क्या सही है क्या नहीं। तो वो डायरेक्शन देने के लिए या लीडरशिप इसीलिए होती है उनको नेतृत्व करने के लिए कि मैं ये बता रहा हूँ ये सही है, इसको करो। तो वो गलत नहीं होते हैं, बस वो बोलते इस तरीके से हैं कि ये लगता है कि, कि ये मैनिपुलेटर हैं, ये इगोइस्टिक हैं, इस तरह का लगने लगता है। ठीक है ना। अगर मैं कहूँ मैं भी मांगलिक हूँ तो क्या कहेंगे आप? मैं हूँ। <laughs> सारे अवगुण सारे दोष लेके पैदा हो रखे हैं ट्विन फ्लेम अगर देखे जाए तो, तो इसलिए बहुत सारी तकलीफें आती हैं, लेकिन गुण होते हैं कुछ ना कुछ तो फिर वो कहीं ना कहीं से रास्ता भगवान उनको दे ही देते हैं। ठीक है, क्योंकि महत्वाकांक्षी होते हैं और गुस्से वाले बहुत होते हैं, तो दूसरे लोग इनसे दूर दूर रहते हैं। दूसरों को लगता है नहीं ये तो अपनी चलाने वाला है, अपनी कहने वाला है, हर समय अपनी बात को ऊपर रखता है। हर समय भी नहीं, बट हाँ ध्यान से सुनते हैं, अच्छे से बात करते हैं, सही बात बताते हैं। अब सामने वाले को नहीं पसंद आती इसलिए वो भाग, क्यों? क्योंकि जो ये जिनके अंदर होता है ना मंगल दोष, मांगलिक जो होते हैं बहुत दयालु भी होते हैं, बहुत क्षमा करने वाले भी होते हैं, किसी को फॉरगिव करना है कर देंगे, ह्यूमैनिटेरियनिज्म का वर्क करते हैं, मानवतावादी होते हैं, गलत के आगे नहीं झुकते हैं बिल्कुल भी। कोई भी अपना अपना चाहे मम्मी पापा आ जाए सामने, गलत है तो गलत है भाई, मम्मी आपने गलत किया है तो गलत किया है, साफ बोलने वाले। भाई ने करा है किसी, मतलब कितना ही लव्ड वन हो, ये गलत है तो गलत तो उसको बोलेंगे सबके सामने, खुद गलत करेंगे ना तो भी एक्सेप्ट करेंगे। इसलिए मैं कह रही हूँ कि जो मांगलिक होते हैं वो खराब नहीं होते, जस्ट ये होता है कि उनको गलत के आगे झुकना पसंद नहीं होता। कहीं गलती करते देख रहे हैं, कोई जुल्म होते देख रहे हैं ना, तो तुरंत आगे आते हैं, इनिशिएट करते हैं, बोलते हैं और खुद भी अपने तरफ से किसी भी तरह की गलती नहीं होने देते। ठीक है, और ये लोग जो हैं बहुत ही उच्च पद भी पाते हैं, बहुत ही ऊंची पोस्ट पर होते हैं, अच्छे माता पिता भी बनते हैं, अच्छे पूजा पाठ, तांत्रिक, अकल्ट विद्या इसमें चले जाते हैं। जैसे मेरा तो टैरो का भी है और ASTROLOGY भी है, पूजा पाठ का भी है, तो मंगल दोष ये सब चीज़ें भी करवाता है। बहुत अच्छे बिजनेसमैन भी बना देता है। इवन जो राजनीतिक हैं वो ज़्यादातर मांगलिक दिखेंगे, डॉक्टर्स और इंजीनियर्स ये मांगलिक दिखते हैं, बहुत हाई क्लास में चले जाते हैं ना ये लोग, एक इंट्यूटिव क्लास में चले जाते हैं, ह्यूमैनिटेरियनिज्म के वर्क में चले जाते हैं, दूसरों की हेल्प करते हैं। हम टैरो रीडर्स भी क्या करते हैं, दूसरों की हेल्प करते हैं। ASTROLOGY क्या करती है, दूसरों की हेल्प करती है। पूजा पाठ जो मैं करती हूँ तो क्या होता है, दूसरों की हीलिंग होती है, प्लानट की हीलिंग होती है, जो जिस व्यक्ति पे दोष लगा वो हटता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। जिनके लिए कराना उन, उनका भी हटता है। तो ये सब हीलिंग के काम होते हैं, कुछ अलग ही दुनिया के होते हैं एक तरह से। अच्छा, अगर ये बात भी हो जाती है कि गुण कितने मिलने चाहिए, ये भी मैं थोड़ा सा ऐड कर देती हूँ। बाकी मंगल के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है कि मंगल मांगलिक और नॉन मांगलिक की भी शादी हो सकती है, लेकिन वो सारे मैंने उपाय बता दिए हैं कि क्या-क्या उसमें ग्रह होने चाहिए तब। और मांगलिक कौन होते हैं, किस तरह के होते हैं, कितने गुण मिलने चाहिए। बहुत से लोग कहते हैं नहीं नहीं बहुत है, पंद्रह बीस गुण मिल गए, आठ दस भी मिल गए, बहुत है। आठ दस गुण ये नहीं मिलने चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। मैं बताती हूँ, देखिए कुंडली के हिसाब से शादी करने वाले लोग जो हैं, लड़की और लड़की का गुण मिलान करते हैं ना आप लोग। अब मान लीजिए आप एक पेरेंट है, लड़का लड़की का गुण मिलान करना है तो आप बहुत खुश हो जाते हैं कि वाह छत्तीस में से छत्तीस गुण मिल गए। कुल कितने होते हैं? छत्तीस ही होते हैं, थर्टी सिक्स गुण होते हैं। इनमें से जितने गुण मिल जाएं उतना अच्छा माना जाता है। लेकिन शादी के लिए कम से कम अठारह गुण मिलना ज़रूरी होता है, कम से कम अठारह, एटीन, और इससे कम गुण मिलना या छत्तीस गुण मिलना सही नहीं माना जाता। इसलिए मैं कह रही हूँ बहुत से लोग खुश हो जाते हैं थर्टी सिक्स में बहुत अच्छे गुण हैं। उसका reason है, देखिए अठारह तक मिल गए ठीक है, अठारह मिल गए ठीक है, क्योंकि भगवान श्री राम और माता सीता के छत्तीस गुण ही मिले थे। छत्तीस गुण मिले थे तो उन्होंने क्या पाया था? विवाह के बाद या शादी के बाद सीता माता को श्री राम जी का बहुत कम साथ मिला था, बहुत कम, ना के बराबर। और उनकी मैरिड लाइफ कैसी थी? जंगलों में भटकी, बच्चों को भी पिता का प्यार नहीं मिला। तो इसलिए मंग-, मांगलिक होना हमेशा बुरी बात नहीं होती है। तो ध्यान रखें अपना और गुण भी मिलाएं तो ठीक तरीके से सोच सम-, सोचें समझें, उसके बाद ही अपने बच्चों की शादी करें, क्योंकि गुण मिलाने के बाद आगे बहुत कुछ फर्क चलता है, पता चलता है। ASTROLOGY क्योंकि भगवानों से निकल कर आई है, ऋषि मुनियों के थ्रू निकल कर आई है, और हमारे Past Life के कर्मा होते हैं ना, वो सब कुछ इसमें दिखाई देता है। चाहे किसी भी रिलीजन को हो, हर एक इंसान का Past Life होता है, और किसी भी रिलीजन का हो, क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं हम मानते नहीं, हमारे में तो मानते नहीं। आप माने या ना माने, जो सत्य है तो सत्य है, सत्य कभी खत्म होता ही नहीं, अटल होता है। किसी भी रिलीजन के हो, आपका पता चल जाएगा Past Life में आप क्या थे क्या नहीं थे, और आपने ऐसा क्या काम किया था कि आपको इतनी तकलीफें झेलनी पड़ रही हैं। आपने ऐसा क्या काम किया था कि आपका पार्टनर इतना Karmic है, इस का-, पार्टनर के साथ ही आप कौन थे पिछले जन्म। तो ये सारी चीजें ज्योतिष से पता चल जाती हैं, ASTROLOGY से पता चलती हैं, या फिर आपकी कुंडली से, ठीक है, एक ही बात है। अगर आपको ASTROLOGY Analysis करवाना है तो ज़रूर आइएगा। इसमें मैं ऑडियो आपको सेंड करती हूँ ताकि आपका रिकॉर्डिंग हो जाए, आपका अपना पर्सनल एक ऑडियो आपकी, आपकी ही व्हाट्सएप पे चला जाता है, रिकॉर्ड हो जाता है, और ये आपके पास हमेशा आप रख सकते हैं जितने साल तक का मैंने बताया है। मान लीजिए 2040 तक बताया है तो 2040 तक आप रखें, समझें, बीच-बीच में आप पूछ सकते हैं या और भी रीडिंग करवा सकते हैं। और सिर्फ twin flame confirmation कराना है तो भी आप आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Thank you so much. ध्यान रखिए अपना, और अपने बच्चों का अगर Kundli Milaan कराना है तो भी आप आ सकते हैं। धन्यवाद।